Welcome to improvise learning point. आज का हमारा टॉपिक है समस्थानिक और समभारिक में अंतर। जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, समस्थानिक और समभारिक में अंतर। ये जो टॉपिक है ये क्लास नाइन्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में आता ही आता है, बट बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं समभारिक और समस्थानिक में। तो उसके लिए हम उनकी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम एक ट्रिक लेकर आए हैं जो शायद उनकी हेल्प कर सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। समस्थानिक और समभारिक, जो इसका डेफिनेशन है वो बुक में मिल जाएगा आपको, जो कि कुछ इस प्रकार है। एक ही तत्व के परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान होती है लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न होती है। अब इसको याद कैसे करें? अगर आप आवर्त सारिणी को देखेंगे, यह है आवर्त सारिणी जिसके अंदर अलग-अलग तत्वों को स्थान दिया गया है, अलग-अलग तत्वों को स्थान दिया गया है और हम पढ़ने जा रहे हैं समस्थानिक। समस्थानिक तो समस्थानिक से आपको याद रखना है, समस्थानिक मतलब जिसका स्थान समान हो, जिसका स्थान समान हो। समस्थानिक का मतलब जिसका स्थान समान हो, यानी कि अब ये है हाइड्रोजन। तो जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का जो स्थान है आवर्त सारिणी में वो एक ही जगह है, दूसरी जगह नहीं है। इसी तरीके से अगर हम बात करें कार्बन, तो कार्बन का भी स्थान एक फिक्स जगह है, कहीं और नहीं है। क्लोरीन की बात करें तो क्लोरीन का स्थान है यहाँ, एक फिक्स जगह है, स्थान समान है, अलग नहीं है, स्थान समान है। तो समस्थानिक में बेसिकली हमें यही करना है, ट्रिक जो लेना है वो यही करना है, समान स्थान, समान स्थान। अब हाइड्रोजन, जब भी आप किसी चीज की डेफिनेशन लिख देते हैं, परिभाषा लिख देते हैं, तो उसके साथ जब तक एग्जाम्पल नहीं लिखेंगे तो आपको फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे। आपको एग्जाम्पल्स लिखने ही होते हैं, उसके उदाहरण लिखने ही होते हैं। तो समस्थानिक में आपको याद रखना है कि किस किस का उदाहरण देना है आपको, हाइड्रोजन का, कार्बन का और क्लोरीन का। तो हाइड्रोजन आपने लिख दिया, hydrogen hydrogen, carbon carbon, chlorine chlorine. अब क्योंकि इनका जो स्थान है वो समान है, हमारे आवर्त सारिणी में इनका स्थान समान है। अगर स्थान समान है तो परमाणु संख्या भी समान होगी, तो इसलिए हमने इनकी परमाणु संख्या लिख दी है जो कि समान होगी। किसी भी तत्व की परमाणु संख्या हमेशा समान होती है क्योंकि उसे आवर्त सारिणी में एक ही जगह दी गई है, दो जगह नहीं दी गई है। तो इसलिए हाइड्रोजन की परमाणु संख्या है एक, तो हमने एक लिख दिया। कार्बन की परमाणु संख्या है छह, तो हमने यहाँ से आप देख सकते हैं छह, तो हमने छह लिख दिया। और क्लोरीन की परमाणु संख्या है सात, सत्रह, तो हमने सत्रह लिख दी है। अब इनकी द्रव्यमान संख्या लिखनी है। तो हाइड्रोजन के लिए आप द्रव्यमान संख्या को याद कर सकते हैं एक, दो और तीन। हाइड्रोजन के लिए कैसे याद रखेंगे द्रव्यमान संख्या? एक, दो, तीन। इस तरीके से ये बन गया प्रोटियम, ये बन गया ड्यूटेरियम, ये बन गया ट्रिटियम। कार्बन के लिए आपको याद रखना है कि कार्बन के दो समस्थानिक मिलते हैं, कार्बन बारह और कार्बन चौदह। तो इस तरीके से आप ये याद कर सकते हैं। क्लोरीन के लिए याद कर सकते हैं क्लोरीन पैंतीस और क्लोरीन सैंतीस, थर्टी सेवन। इसके लिए भी हिंट है। कार्बन का कैसे याद रखेंगे? कार्बन का ट्वेल्व तो होता ही है, आपको पता ही है कि कार्बन का जो द्रव्यमान है वो बारह होता है। इसमें दो जोड़ देंगे तो आपको दूसरा समस्थानिक भी मिल जाएगा। और नेक्स्ट कैसे याद करना है? नेक्स्ट याद करना है क्लोरीन का। तो क्लोरीन का हो जाएगा थर्टी फाइव और थर्टी सेवन, ये आपको याद कर लेना है। तो इस तरीके से आप समस्थानिक के उदाहरण आसानी से बिना भूले लिख सकते हैं, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं कि समस्थानिक का उदाहरण समभारिक में लिख देते हैं और समभारिक का समस्थानिक में। तो आई होप इस छोटे से हिंट से आपको आसानी होगी उदाहरण लिखने में बिना किसी कंफ्यूजन के। क्या करना है? समस्थानिक, क्या हिंट याद रखना है? समस्थानिक स्थान समान, स्थान समान तो परमाणु संख्या समान, परमाणु संख्या अगर समान है तो हमारे तत्व भी समान है। तो समान वाले किसमें हम लिखेंगे? समस्थानिक में लिखेंगे। अब आ जाते हैं समभारिक पे। तो इसकी परिभाषा देख लेते हैं। अलग-अलग परमाणु संख्या वाले तत्व जिनकी द्रव्यमान संख्या समान होती है, तो ये जस्ट अपोजिट है किसका? समस्थानिक का। अब यहाँ पे अलग-अलग परमाणु संख्या वाले तत्व होंगे, जैसा कि आपके बुक में दे रखा है कैल्शियम और आर्गन। अगर ये अलग-अलग तत्व हैं तो इनकी परमाणु संख्या भी अलग-अलग होगी। अगर आप देखेंगे कैल्शियम को, तो कैल्शियम है यहाँ और आर्गन है आपका यहाँ। तो अगर ये अलग-अलग जगह हैं आवर्त सारिणी में तो इनकी परमाणु संख्या भी अलग-अलग है। कैल्शियम की है 20 और आर्गन की है 18। तो इनका भार समान होगा। भार मतलब वजन, और वजन हम कैसे निकालते हैं? ये जो द्रव्यमान है ये किससे संबंधित है? द्रव्यमान है वजन से संबंधित। द्रव्यमान है वजन से संबंधित और वजन हम भार भी बोलते हैं। तो समभारिक, इसका मतलब भार समान होगा, इसका वजन समान होगा। और वजन को हम किससे कंपेयर करेंगे? द्रव्यमान से कंपेयर करेंगे। तो इस तरीके से इसका जो द्रव्यमान होगा वो हो जाएगा 40 और इसका भी हो जाएगा 40, 40 और 40। तो इसमें आपको क्या याद रखना है कि भार समान होगा, मतलब द्रव्यमान समान होगा। और इसमें क्या होगा, स्थान समान होगा। स्थान समान होगा तो तत्व समान होगा, और अगर भार समान होगा तो तत्व अलग-अलग होंगे। यही हमारा ट्रिक था। आई होप आपकी, ये जो हमारा ट्रिक है ये आपकी मदद करेगा। आप भी अपने अकॉर्डिंग इसको मॉडिफाई कर सकते हैं या किसी और तरीके से याद कर सकते हैं और एग्जाम में लिखकर मार्क्स ले सकते हैं। अगर कोई डाउट हो तो आप हमसे शेयर कर सकते हैं।